Hello everyone, welcome to my YouTube channel और आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि डिस्क्रीट सीरीज में मीडियन कैसे फाइंड करते हैं प्रिवियस वीडियो में हमने पढ़ा था कि अन्गूप्ड डेटा या इंडिवीडिवल सीरीज में हम लोग मीडियन कैसे फाइंड करते हैं अगर आपने वो वीडियो भी तक नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रीप्शन में दे दूँगी आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अंग्रूप्ट डेटा में हमें फ्रिक्वेंसी नहीं दी रहती और ग्रूप्ट डेटा में हमें फ्रिक्वेंसी दी रहती है यानि कि जब हम आज डिस्क्रीट सीरीज पढ़ेंगे तो हमें डिस्क्रीट सीरीज में फ्रिक्वेंसी भी दी रहेगी तो चलिए सबसे पहले formula देख लेते हैं formula है size of n plus 1 upon 2th item यह same वही formula है जो हम ungrouped data में भी use कर चुके हैं बस यहां फर कितना है यहां पर n का मतलब होता है summation f summation f यानि की frequency का total और क्या दिया है the position of median can be located through cumulative frequency cumulative frequency को हम लोग cf भी बोलते हैं तो जो median की position होती है वो हम लोग cf की through भी locate कर सकते हैं तो चलिए practical questions से इसको और easily way में समझ लेते हैं so guys यह है हमारा question क्या बोला गया question में the frequency distribution of the number of persons and their respective incomes in rupees are given below यह जो number of persons है इनकी income हमें दी गई है calculate the median income हमें इसका क्या median income find करना है अब इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले cf निकाल लेंगे cf कैसे निकालते हैं यह जो में frequency दी है suppose सबसे पहली frequency क्या दिया है हमें 2 तो 2 हम as it is लिख लेंगे then 2 के बाद क्या दिया है 4 तो 2 और 4 को हम लोग add कर लेंगे तो वो हो जाएगा 6 then 6 और 10 को add करेंगे तो वो हो जाएगा 60 फिर 16 में 4 को add करेंगे तो वो हो जाएगा 20 मतलब हमें frequency को एक दूसरे से add करते जाना है तो हमारा cf निकल कर आ जाएगा तो यह हमने cf निकाल लिया है अब क्या करेंगे formula लिख लेते हैं अब देखें यह median का formula है यहाँ पर n का मतलब क्या होता है summation f summation f यानि की frequency का total तो frequency का total है 20 तो हम यह formula में put कर देते हैं 20 plus 1 upon 2 यह हो जाएगा 21 upon 2 then जब इसको divide करेंगे तो यह हैगा 10.5 तो 10.5 अब हम देखेंगे कि जो 10.5 आइटम है यह cf में कहा locate कर रहा है तो यह 16 के अंडर आएगा 10.5 आइटम 16 के अंडर आएगा तो 16 के सामने वाला variable क्या दिया है हमें 300 16 के सामने वाला variable हमें दिया है 300 तो जो हमारा median निकल कर आया वो क्या आया 300 तो इसी तरीके से हम लोग discrete सीरीज में median fine करते हैं तो यह था आज का मेरा वीडियो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए अपने फ्रेंड्स को साथ शेयर करिए थैंक यूद्ध आया है